हेलो फ्रेंड वेल्कम बैक तो माई चैनल और आज का व्लॉग है मेरी फ्रेंड अन्तिमा के लिए क्योंकि उसके 10,000 सब्सक्राइबर्स हो गए थे तो हम मेट्रो में जा रहे थे उसके अनॉइडा वो अनॉइडा रहती है अन्तिमा दूबे करके उनका चैनल है समा जो है ना अन्तिमा मेरे को वाश्रूम जानका तो जरा वो वाश्रूम बही है और फिर मैं उससे पूछती हूं मैं हमेशे दोखने बास के आज चुकी हूं बट मैं हमेशे बहुल जाती हूं तो चलिए चलते हैं और आज की व्लॉग में आप ये देखेंगे कि मेरी फ्रेंड के टें में 10,000 स्क्राइबर हो गए तो ऐसे पुशी के मौके पर अच्पिना सेलिब्रेट किया जाए तो बस एक मैं बड़ी चीज नहीं है बट स्टिल अगर आप प्रेंच है तो चीजे बहुत मैटर करती हैं तो चलिए मिलते हैं कि वहां से मेट्रो स्टेशन से नीच उतर के हमने यह रिशा कर लिया था जो हमें डिरेक्ट रही छोडने वाला था फ्रेंड्स तो मैं आ गई थी यहां पर नॉइडा गौर ग्रैंडियोर सिटी आइधिक सोसाइटी का नाम है मैं गौर ग्रैंडियोर याद रहता है वैसे आंड यह इतनी शान्ती वाली जगह है यहां पर मुझे बहुत छा लगता है जब भी मैं इसके यहां आती हूं और हमायर तो बहुत एक्साइट है कि इसको ओस से मिलना है तो वह बर तब से यह बोज़े बिजल्दी पहुंचाओ जल्दी पहुंचाओ और यह देखे फ्रेंड्स हमा कि नीज का अंतिमा की नीज का एक फंक्शन था तो उसी के प्रिप्रेशन चल रहे थे देखें अंतिमा ने उसको कैसे रेडी करा कर दो गह बोड़े देखें आड़े दो प्रेशन लगरे घर प्रेंड्स का अंतिमा प्रेंड्स को लास्ट टचप था यह देखिए उनका कुछ फॉरेस्ट डांस जंगल डांस आये थें और फिर हमने अंतिमा का की कट करा उसके लिए सेलिब्रेट जो हमें करना था उसका जाने का टाइम हो रहा था तो हम जल्दी-जल्दी केक कटिंग करना चाहते हैं जो 10,000 सब्स्राइबर अंतिमा के हो गए उसका चोटा सेलिब्रेशन था तो बस यह दोनों बच्चे बैठ गए थे अंतिमा के ही पास हम आयरा एंड ओस और यह केक कटिंग हो गई थी यहां पर साइट पर मुझे देखेंगे कि ख्लैपिंग करते में हमें समझनी आ रहता है कि हमें बोलना के चाह में और फिर ओस चली की थी उसका डांस था जैसे यह परफॉर्मेंस थी हाँ स्कूल में तो ओस के जो चोटे भाई हैं ओजस वो सिक्स बंस के हो गए मैं उनसे आज मिली तो मायरा उनकत खेल रही और अंतिमा ने मुझे यह फाउंडेशन दिया मामा अर्थ का जो मुझे ब अच्छी एक प्लेंग एरिया है उनके ससाइटी का ही पार्क थोड़ा सा लग था वहां पर यह प्लेंग एरिया जहां पे लोग खेल रहे थे यह देखिए अफटावर फ्रेंड्स पी बना ली थे अमारा बद फ्रेंड्ली बच्चा है एक्चली बहुत जल्दीस के फ्रें पर पर आपने फादर पर गई है क्योंकि मैं तो बहुत डिजब नेचर की हूं और जो वरुन है वो काफी फ्रेंड्ली है वो किसी के साथ भी जैल हो जाते हैं बहुत एजली मतलब अपने कंफ़र्ट जोन से बाहर आ जाते हैं पर मैं थोड़ी इन्सान हूं अब हम करेगा वीडियो को लाइक करिएगा मिलते हूं नए व्लॉग में तिल देन बाब बाए टेक केर थैंक यू फर वाचिंग